कि नमस्कार दालाइव इंडिया से मैं योगे जांडा और फिलाल आज हम आपको दिखाएंगे एक एक ऐसी जगह जहां पर आस्था को लेकर बहुत से चर्चे हैं बहुत सी बाते की जाती हैं और काफी चीजी हैं मौजूद हैं हम आपको दिखाएंगे क्योंकि दालाइव इंडिया ने एक करेकरम को शुवाच की है जिसका नाम है दरोहर आज की जो दरोहर प्रोग्राम है उसमें हम आपको दिखाएंगे गाउं जटीकरा जो कि दिल्ली बोर्डर पर हैं और गाउं जटीकरा है ध्रमकुर के साथ में लगता है उसी के इंदर एक कि नोलिज नहीं कि मंदर के ऐसली खासियत क्या है कहते हैं सिखों के सबसे पहले गुरू गुरू नानक देव जी के प्रमशिष्य शिरी एक जाराठ शिरी श्री एक जाराठ बाबा मर्दास जी नहीं अतापश्या की थे और इसमंदर का संस्था पकिया था कहते हैं यह में मात्र तीन बार सनान करने से कितना भी पुराना पीरिया हो वो समाप्त हो जाता है कहते हैं इस मंदिर की यह खासियत है परन्तु काफी लोग को आज इसकी नोलिज नहीं है तो इसी चीज को जानने के लिए आज हम इस श्री श्री बाबा एक हजाराठ मर्दास जी के काफी डोक्टर का इलाज करने बाब भी ठीक नहीं होता है लेकिन यहाँ पर जो हकीकत है जो कहते हैं कि तीन बार नहाने से और कपड़े चोड़ने से उसके बाद यह खतम हो जाता है इस पीलिया खतम होने की बात को लेकर दालाइव इंडिया के टीम आज पहुँंचिए एपको दिखाएंगेा जानकारी के लिए आपको दिखाएंगे कि किस परकार की चीजे आती है और किस परकार वो सेट होता है और यहां पर क्याइक चीजे मोइद HAVE परकार किया कि धाना जो बताएगी पीलैटड सब धाना के वह लेकर हम यहां पहंचे हैं यह मंदिर का द्वार गिण हai जो हमें ब्र१ारब करते हैं इस परकार उंद्र मां पैं टिर्ण कर सकते हैं यह कि एंगे यह मंतिर का पूरा मंदिर बना ईए छोटी थोवीरे हैं क्यvida आंधित के नाम से मंतिर बना हुआ है और लगाता है पूंढ तस्वीरे भी हम आपको दिखाते हैं इस प्रेक्षे मां का मंदिर है हो और साफ स्पष लिखल रफित प्रेगा करें जलना शठाएं यह आपको मंदर दिखाई देगा उसके बाद आप लगाता जाते जाएंगे जब दंबे दुर्गागा माक का मंदर है क्योंकि काफी पुरानी परिश्ट मंदर में से एक आते हैं काफी लोग इसकी नोलिज नहीं है कि इस मंदर में एक्षिली होता चाहिए और इसकी जानकार है कि यह श्री मंदर गणेशाय नमस्री श्री मंदर भी कहा था इसमें गणेशी मूर्थी में मौजूद है और आप यहां का बाता सबसे बड़ी खासित्या की बात यह आप वातावन देखिए कितना शांत वातावन है बिल्कुल शांत गुरुगराम के साइपर सिटी जैस और यहां बढ़ के पेड़ भी आपर देख सकते हैं यह बढ़ के पेड़ यहां अच्छी साँ हте घूकरान की लगातार की ब्रू ना लेकं किश हारों उसके नेकर कस यहां को शुट पस्का आप 스ल का नाम कहते हैं राम कुन्ड के नाम से वह जाना जाता है के प्सक्सक्राइब के नाम से अमसी देख रहे हैं लगतार मैं आपको लेके चल रहा हूं उस तस्वीरों की तरफ जो इस मंदर की सबसे खासियत है उस कुंड का नाम कहते है राम कुंड के नाम से वो जाना जाता है और इस राम कुंड के नाम से हम उसको देख रहे हैं लगातार मैं आपको लेके चल रहा हूं और यह पूरा मंदर है अब देख सकते हैं यह है राम क्योंकि यह अमरे कुंड है और इसके बाद कि मैं आपको लेकर लेकर चल रहा हूं दिखाने के लिए तस्वीरे हैं कि कुंड में जो राम कुंड के नाम से जाना जाता है जटीग्रा गाउं के इंदर तालाब छोटा सा मोज़े गए यह है राम कुंड का एरिया आप देख सकते हैं राम कुंड पर इतलाब हुआ करता था परन्तों सूग इसके लिए बोर लगा दिया गया है और क्योंकि यहां पर बेल फीमेल सभी प्रकाई के लोग आते हैं और काफी दूर-दूर से लोग यहां तक पहुछते हैं कि इस विम Fit कि काफ यहां पर बोर बना दिया गया दिया जिससे पानी भी लेगर जा सकते हैं रहां कंडाल है आई एक वाम आपको दिखाएंगे यहां पर और भी क्या चीज़ें हैं जैसे स्रीबाबा मर्दाजी के समाधी यह बनी हुए यह चण स्थल भी यह मौझूद हैं मैं उनको भी आपको लगातार दिखाऊंगा केमरे के माज़म से यूँब ऐसका सकते हैं मेरे साथ यूँ लगातार मैं मोजूद हूँ और पस्वीरें माहित साथ मौझूद है कि कहते हैं बाबा मर्दाजी के थी और आज तक उनको किसी ने देखा नहीं है और इसका पूजा की जाती है यह वापा मरदाजी के है इनकी पूजा यहां पर की जाती है उसके बाद कामा दिल से सचल से हमानी जाती है उसके बाद मैं आपको लेका जा रहा हूँ यह समाधिस स्थ्लावाबा अमर्दाश जी जहां पर उपूजा करते थी, आप शूमिंग करेंगे, इसे लोगों पता चल सके कि हांपर आने का क्या फाइदा मिलेघा, क्या नुपसान होगा, थिदा है कि कि यहां के जो पुजारी जी थे उनके जो पिता जी थे तो पहले यहां की पूजा करते थे और अगे बाद इन्हों ने यहां हjä trendy Elijah करना शुरूब इस्ट उसी अवां करने जा रहा हूं और इसका इतियास यह जो है मैं आपको बताएं घरा कि पूरे से जानेंगे इनका इतिया के लिए मैंना आपको बता तिया है लेकिंगा पूरा इतियास है पूरी जो डिटेल्जन पुझारी जाने में कहते हैं, पुझारी जो पिता जी थे, वो पहले हैं समाधि की सेवा करते थे, और फिर बाद दाई तो इन्हों ने उठाया तो मैं जाना चाहूँगो सबसे पहले आप ना बताइजी कि रुटाद ना जाना चाहिए, आपके पिता जी पहले हैं आपके प्ताजी पहले यहान सेवा करते थे बापा मर्दाज जी की, तो उसके बाद इसका दाईतो आपने उठाया, तो क्या कहना इसको लेकर वे कर उनके सामने इफाल दिया कि तो कब से बुजा कर रहे हैंगों व तो आप कहां के रहने वाले प्रूपर हम यूपी दिश्टिक बदाईयों से तो यहां पर आप यूपी से यहां पर आये हैं तो किस क्या कैसा रासा पर किस परकार यहां पहुंचे अब जब आपता चारूं पेल आपता यह पहल है तो यह हम अपना थेकेदारी करते थे मजदूस्च वगएरा लगाकर यू जो मतलौ अबुरेंग वगएरा जो खड़ा वगएरा ख़धारी उसको हम करते से ऑर यहां पास में जब आये तो यह हम ya अत्रम के पास जब आ है तो आपने मौजूदगीरी में देखते हुए हो गया है, कोई भी ऐसा नहीं आया जो जिसने ये कहा हो कि हमें मतलब खाजा ना हुगा या आराम ना हुगा है, सभी को आराम होता है, पीलिया का रूप, बीमारी जोगा है, गारंटी के साथ ही सही होती है, इस मंदिर कहते हैं, तो पहले मंदर किस परकर गा था और अभी क्या है, पहले तो बहुत काफी पुराने बात है, ये जो ही मंदर थे, एक सेम मंदर था, एक सेरावाली माता का मंदर था, वाकि ये समाधी और ये धहम साला, इतना ही था, वाकि और ये सब बाद में हुगा है, ये तो फिलाल मैं सबसे बड़ी कि खासियत क्या है जो लोग यहां तक कहते हैं क क donn कोस्ते हैं सबसे वड़ी सिन सच्चाई की खासियत है इस है सच्चाई की दिखावा युथ नहीं यहां कोई दोके वाजी या छल खरेव कुछ भी नहीं है। यह तो हमने देखा है अपने जगसे हम रह रहे हैं। यहां कोई भी किसी तरह का मतलब किसी परकार दोका या जोटी लेगी है। यहां सच्चा ही सच्चा ही। हमारे पताजीव कोई रहे तन 24 वंटा रात में भी दिन में भी और हम भी उसी तरह रह रह रहें। दिन में तो भई भक्त लोग आ जाते हैं लिक्аш रात के अंदर कोई नहीं रहता है। अपतदिय इस?" इस रहते हैं kyya कास्त थे हैं। यह पीलिया की हिसाब से और सच्चाही के साथ पॉइंचे हैं तो असा दर्सकर जो हमारे बेख रहे हैं आपको तो उसकी तोड़ डिटेल बताए कि लोग यहां पर कैसे पॉँचे एक दूसरे को बताते हैं बड़ी बड़ी दूर से आते हैं काफी दूर से आते हैं जैसे वि दिस्वास है और दिस्वास के ही इसाब से चर्राइए आते हैं कहते हैं राम गुंड में जो भी राम कुण बना हुए है फिला इसको भी तालाब से सुविधा के लिए बोर बना दिया गया है तो पहले इस राम कुड के सी क्या कासव वाती जो यहां से लोग इती दूर तक उस पानी से तीन हकते तक मतलब वो पीना पड़ता है पानी मिक्स करके दूसरे पानी में अपने घरवाले पानी में आपहिंका भी पानी हो लेकर वो पानी जो है यह बावा का पानी मिक्स पिया जाता है और जब उससे बाद वो पानी किया जाता है और इसनान किया जाता है किसी तरह मंतर है ना धार है किसी तरह को सृप भी नहीं है सिर्फ यह पानी से ही व्यटाज़िता करते हैं भूबा जी काफ़ी fence boue को देखा है भाप जी को जानते हैं पहशानते हैं देखा हाँ यह तकी यह को भी वास और इसमें यह जिसके जश्कों विस वास जिसके अंदर अपनी सच्चाई है आत्म सच्चाई मान कि तो लोग जो आते हैं किस परकर चरदा पूजा करते हैं वो अपने मतलब सच्चाई के साथ ही करते हैं अपने अंदर अपनी आत्मा में दिस्वास है कि बाबा अमरदास्ती पूराण करेंगे पूरो मनुकामना जो है तो इनकी जो तस्वीर है अगर किसी ओदेखना चाहिए तो इसके कहां तक देख सकते हैं यह मतलब जो मंदर है जनम भूमिवारा बड़ा मंदर जो है उसी में मिल सकती है तो बात करें जैसे अब इदिल्ली बोर्डर पा यह मोज़द है ध्रमपुर गाउं लगता है गुरुगराम सठीक में काफी लोग उसकी पता नहीं है लोग तो थोड़ा इसके बाम जैंके लोग किस पर कार या पहूंच और कैसे आ सकते हैं कि यह साधने तो है अब तो साधने इडरस यह बग होती हैं वह किस तिन को हुज है को Austral के लिए कुजर्जी जो शर्धाला एक्थे इस तक पेखर प् учा प्राइब। पूजनवार कि लिए आते हैं जिन सनवार होता है। तक किसी टेम तक आजाऊ। इस फर्षात में लेके आते हैं। ले आजने की कि बधार करती है और तीन सन्वार को हाज्री यह पिन सन्वार की वाद पार के पर और और ठीक हो जाते हैं अप्छरा परसात वगराने आपने पुछीजे चड़ाते हैं हो ठीक हो जाते हैं और शीक पारी आपने परशाद चुड़ाते हैं और फूजार जाते हैं प्रवेता है काफी लोग को पता नहीं है कि वृथ यह ले सब्स सब्सक्राइब में पूर्जार इस पर नियुक्त व्यूंत कि ने बताया कि यहां पर सर्द्धास से लोगों आते हैं अपनी मनत मांगते और बर्दन पूर्य और किस प्रदे के छोटे चोटे बच्चे भी हम होजुद है छोटे बच्चे भी लगाता राते रहते हैं और के कुंड के रस्ते हैं एक दो तीन चार पांच छे 10, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17 सब्ढ़ा सीड़ी उतरने बाद में चोटाया बन जाता है कुंड में नीचे उतरने के लिए उसके बाद में आपको नीचे कुंड में ले जा रहा हूं कि आ सकते हैं अब पुन का चुरहाय खतम होता है उसके बाद फिर सीडिया सुरू होती है कि एकेस है कि आधा है कि आधा है कि बाइस थेश चोविस यह सीडिया लगाता नीचे उतर रहे हैं पर मैं दिखा रहा हूं पच्छी सीडिया चपिस 27 28 29 31 32 33 34 35 36 37 38 38 इसीडिया पुस्ट कुंड में जाएगी सीडिया उतर बाद कुंड में पहुंच सकते हैं और श्रधालू मेरे साथ मोजूद भी हो यह देख सकते हैं बहुर किया गया कि तला लोग सुईधा के लिए बहुर किया गया कि पहले तलाब था महीं लाई भी लगातार श्रधालू भी मोजुदर आपको रिखाऊंगे उसके बाद कि यह लोग अपनी श्रधा से लोग कहते हैं पाने के साथ लोग धाने के बाद पूरी मिट्टी तक भी छाटते हैं और यह मंदिर रामकुंड के नाम से जानी जाती है रामकुड तलाब है उसके नाम अमार दास गुरुजी के नाम से मंदिर मौजूद है और काफी लोग को नहीं पता है कि यह मंदर जटी के बढ़ा हो चुकार काफी लोगों ने जिसपरकार मंदिर की स्थापना की है काफी लोग जुड़ गया और आस्ता से जुड़े हो मिर्शाद कुछ दर्शक यह मोज कि द्वार्का से महीला मौजूद आई थी कुछ बच्चे भी हाँ पर आये हुए और भी शर्दालों जो भी आसनाम करें रहे हैं तो मैं उनसे भी आपको बात कराऊंगा कि यह लोग भी स्नान करके आए हैं आप ने स्नान किया था नभी आपका अपका नाम अधारी यह अपका नाम नाम गुट्टू है कहां से आए बो सब आए हैं आए आजमगड जोंत रहे गाए तो आजमगड से इतना दूर आने है क्या करना था यह हमारे पूरे सरी में निकला हुआ है ऐसा तो निकला तो तो पहली बार में थोड़ा रहा पड़ा है वहां से आने बार पता नहीं क्या अपने आप ठीक होने लागे तो आप आजमगड से यहां पहुँचे हैं पहुचे आप चरम रोग है और उसके दवाई के लिए यहां पहुचे कोई नहीं किहां डॉक्टर से का इस मंदिर मायां देखते हैं भगवान के दूआ करें कि इस जल्दी से ठीक हो जार एक शर्धालू भगवान के चड़नों में और जुड़ जाए जैसा कि हमने अब मंदिर कुछ जो खासियत थी हमने आपका बता दिया पंड़ती से मिलवा जाए ईस निथीर अनाटरी से हमने पाद की थी और यह जानकाली अपसे इंपोर्डन पाफी दूर से लोग आते हैं इस मंदिर में रुकने का लोग महाया गया इस terrorists की मनदिर कि आस्था का मंदिर महथा के बाद रहा कि सबसे बड़न होता है उस मंदिर में खाने का प्रयोग की गया गया है इसलिए आप जानकरी बतादू ये मंदिर था जिसकी जानकरी हमने आपको पूरी डियल दे शुके हैं अगली वीडियो के लिए दालाइब इंडिया को चैनल को सब्सक्राइब लाइब करना ना भूलें क्योंकि अगली वीडियो अगली दरोर के साथ फिर से हम आपके साथ आएंगे योग इस जांगडा कैमरेमैन सुने के साथ दालाइब इंडिया बाकी लेटस खबर जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें